तमिल्लाडू की राजनीती में फिल्मी दुनिया से कई कलाकारों ने एहम भूमिका निभाई है। पार्टी के नेता अरुनाचलम भाजपा में शामिल हो गए है। पूरे मामले को जाने के लिए इस रपोर्ट को देखिए। कमल हसन और रजनीकांत ने राजनीती की कमान संभालने की सोची है। ऐसे में क्या दोनों अभी नेता रजनीकांत और कमल हसन मिलकर चुनाव लड़ेंगे। इसे लेकर अटकलें भी जोर उपर है। इनी चुनावी तैयारियों के बीच कमल हसन के लिए बुरी खबर आई है कि उनकी पार्टी के नेता ने चुनावों से पहले ही उनकी पार्टी से किनारा कर लिया है। तमिलाडू की राजधानी चेन्ड़ी में केंद्रिय मंत्री और भाजपा नेता प्रकाश जावडेकर की उपस्थिती में कमल हसन की पार्टी मकल निधी मयम के नेता ए अरणाचलम भाजपा में शामिल हो गए है। उन्हें जावडेकर ने पार्टी की सदस्ता दिलाई आपको बता दूँ कि राज्जी में अगले साल विधानसबाद चुनाव होने है उससे पहले अरुणाचलम का भाजपा में आना कमल हासन के लिए एक जटका है अरुणाचलम मकल निधी के संस्था पक महा सचिव थे पार्टी शुरू होने के बाद से ही वो हासन की काफी मदद किया करते थे ऐसे में तमिलनाणू में विधानसबाद चुनावों से पहले पार्टी की नेता का भाजपा में शामिल हो जाना हासन के लिए बड़ा जटका माना जा रहा है लेकिन कमल हासन ये साफ कर चुके हैं कि उनकी पार्टी आने वाले विधानसबाद चुनावों में कजगम पार्टीयों के साथ गडबंदन नहीं करेंगी कमल हासन का इशारा साफ है कि उनकी पार्टी DMK और AIDMK के साथ गडबंदन नहीं करेंगी वहीं दूसरी तरफ कमल हासन के कॉंपटीटर रजनी कान पहले भी PM मोधी की नीतियों की सराहना कर चुके हैं उन्होंने कई मौकों पर भाजपा के साथ गडबंदन बनाने का संकेट भी दिया है अगर भाजपा के साथ रजनी कान्त की पार्टी का गडबंदन होता है तो कमल हासन के पास विरोधी खेमे में जाने के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं होगा अगर अजनी कांत को अन्ना द्रमोक और भाजपा का समर्थन मिलता है तो कमल हसन को कॉंग्रेस का समर्थन चाहिए इसके लिए कमल हसन जमीन तैयार कर रहे है पियम मोधी के खिलाफ बोलने के बाद ही उन्हें विरोधी खेमों का समर्थन मिल पाएगा पर उससे पहले ही उनकी पार्टी बिखरती नजर आ रही है और उनके विरोधियों की पार्टी में शामिल होने के लिए अवड़ा चलन ने कदम आगे बढ़ाना शुरू कर दिया है अब अपनी राजनीतिक जमीन तलाश कर रहे कमल हसन हताश होकर तमिलाडू से केंद्र सरकार को कोसने का काम कर रहे है ताकि मोधी विरोधि गुट में उनके लिए भी जगह बन सके क्योंकि उनकी पार्टी के नेटा को भाजपा का साथ मिला है तो अब हसन विरोधि गुट का साथ पाने के लिए उस तरफ रुख करते नजर आएंगे क्यापिटल टीवी के साथ बने रहने के लिए आप सब का धन्यवार अगर आपको हमारा विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और क्यापिटल टीवी को सब्सक्राइब करना ना भूले अपने सुझा हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर दें आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया